कि एगाइज वेलकम टो ग्रेट अपगेड सु स्टार्ट करते हैं रिग्रेशन अनालीसिस का थर्ड वीडियो फर्स्ट वीडियो में मैं थुम लोग को एग्रेशन अनालीसिस के आउदे डीटेल में एक्स्पेयन किया था फिर स्काड़ डाग्राम कर वाया था सेकिंड इक्वेशन सॉल्फ करके उसके बाद वाला नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें मैं तुम लोगो शॉटकर में था नहीं है इतने में हो जाएगा संब नहीं है तो अब यहां पर द्यान देना तो क्वेश्चन क्या है मतलब इस फालूविंग डेटा यह डेटा दिया है तूरी इड़ने तरह टूरी एकोशनी एकोशन कमना यह जो रीगश्चन इस मतलब एक्सेंट औरrüकल फ्रेशां स्थेन y is equal to a plus bx and estimate x and y is equal to 10 तो जब x estimate करना y दिया रहेगा मतलब x तुम्हारा क्या है dependent variable y तुम्हारा independent variable ठीक है तुम्हारा regression equation क्या होगा x is equal to a1 plus b1y ठीक है अब बचो यहाँ पर जान देना यह b को ना तुम लोग byx भी बोल सकते हो और यह b1 को तुम लोग क्या बोल सकते हो bxy भी जो उधिक ठीक है तो अगर कहीं भी मैं बी निख रहा हो या byx लिख भी बोल सकते हो वहता हो गोतार सेम चीज ठीक है तो इसके लिए तुम्हें जो question दिया है मैंने उसको ऐसे table में लिखा X Y X में X की value put की 14 10 15 11 9 12 6 14 10 15 11 9 12 6 Y के जागे पर Y की value 8 6 4 3 7 5 9 फिर X square Y square XY ये value calculate करने का ठीक है correlation में तो हम लोग ने कितनी बार किया है मेरा correlation का भी playlist वो भी देख लेना जाके है ठीक है description में उसका भी link है लाइसेंबल टेह स्मॉल सेंबल टेह टाइम सीरीज इंडेक्स टंबर सबका लिंक रहेगा तुम लोगो description में देख लेना आपने चैनल पे अवले बले बले ग्रेड अप्रेड पे सकवेर निकालने का 14 स्कुर 10 स्कुर 10 का स्कुर 100 15 का स्कुर 225 11 का स्कुर 121 2100 כ pride Y का स्कुर 8 64 राइटिंग थोड़त छोड़ा लग रहा है रागा तो कोई वाक्ति में रेडर कर रहा हूं ना ठीक है 8 का square 64, 6 का square 36, 4 का square 16, 3 का square 9, 7 square 49, 5 square 25, 9 square 81 अब इसके बाद, x, y, 14 x 8, 112, 10 x 6, 60, 15 x 4, 63, 11 x 3, 33, 9 x 7, 63, 12 x 5, 60, 6 x 9, 54 अब क्या, x आड़ करो, 77, y आड़ करो, 42, x square आड़ करो, 903, y square आड़ करो, 280, x y आड़ करो, 442 ठीक है, अब यहाँ पर जान देना, तो n कितना है तुमारा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, n तुमारा 7 है समेशन x, 77, समेशन y, 42, यहाँ पर खड़े वे जाता हूं, समेशन y, 42, फिर, समेशन x square, 903, समेशन y square, 280, समेशन xy, 442 ठीक है, सारी values लिख दिया, अब जो मेरा regression equation है वो लिखा बच्छो, ठीक है, अब इसके बाद, जो मेरा normal equation है जो मेरा normal equation, रिलेशन, मैंने detail में explain किया, यह सब चीद है, अभी फिलाल, वो मैंने explain के, इसलिए यह में बता पा रहा हूं ठीक है, अगर तुम लोगो समझने है कि equation कैसे आया, तो वो वीडियो देख लो, तुम लोगो समझ में आ जाएगा ठीक है, तो summation y is equal to na plus b summation x, जो मेरा first normal equation है, तो summation y के place पे summation y की value, कितनी है, 42, is equal to na, na बोले तो 7a, कहाँ पे तुमारा na, 7a, plus b summation x, b summation x मतलब क्या, 77 into b, summation x y is equal to, summation x y कितना है, 442, is equal to a summation x, a summation x मतलब क्या, 77 into a, plus b summation x square, b summation x square मतलब, b into summation x square is 903, 903 भी, अब अच्यों सुनों, ये दूनों equation इनको तुम्हें simultaneously solve करना है, ये equation को तुम्हें क्या करना है, simultaneously solve करना है, तो simultaneously solve करने के लिए क्या करोगे, मैं यहाँ पे 7 है और यहाँ पे 77 है, ठीक है, तो equation 1 को 11 से multiply करता हूं, तो 7, 11, 77, और मैं equation 2 के सा subtract क 7 into 11, answer कितना आ जागा, 77 a, 77 into 11, 77 into 11, answer कितना आ गया, 847, ठीक है, अब इसके बाद ध्यान दो, और जो मेरा equation 2 है, equation 2, 442, 77 a, plus 903 b, 442, 77 a, 903 b, ठीक है, अब मैंने दोनों को सब्ट्रैक किया, अब मैं सब्ट्रैक के तो मैं 462, 77 और 847 का sign change करोगा, यहाँ पे sign plus है, यह बच्चों, यह minus operation, यह sign नहीं है, यहाँ प्लस sign है तो minus, 77 का sign, यह नो तुम लोग ने 10 standard में किया है न, 847 का, प्लस sign है तो minus, अभी 42 में सब 462 के answer आ है, minus 20, ठीक है, फिर इसके बाद, 903 में से, 847 के answer आ है, 56, बड़ तुम्हें B चाहिए, तो बच्चों, यहाँ पे ध minus 0.36, अभी यहाँ पे धान दो बच्चों, तुम्हें B मिल गया minus 0.36, अभी तुम्हें A निकालना, B मिल गया minus 0.36, अब तुम्हें क्या निकालना, A निकालना, तो A निकालना एक लिए, मैं यह वाल equation use कर सकता हूं, यह वाल equation use कर सकता हूं, तो 42 is equals to 7A plus 77 into minus 0.36, तो substitute value of B in equation 1, in equation 1, ठीक हो, तुम्हें रिंचोड भी ले सकता हो, तो pause करके, तो अभी यहाँ पे धान देना, तो 77 into B के जाएक मिल गया minus 0.36, तो इसको solve करोगे, तो A का value आगा तुम्हें 9.96, देखो पूरा step by step है, A का value मिल गया 9.96, now we have A, we have B, we have A, we have B, तो अपना equation कैसा दिखेगा, A plus BX, A plus BX, A के इतना है, 9.96, plus BX, plus minus, क्योंकि B minus 0.3 थे, तो plus minus minus, minus 0.36X, यह तुम्हें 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 fit कर दिया, ठीक है, बट question में क्या बोले, estimate Y when X is equal to 13, estimate Y when X is equal to 13, तो X के जगे पे क्या put करो, 13 put करो, X के जगे पे 13 put करो, और 996 minus 0.36 into 13, solve करोगे, Y का value 5.28, मतलब मैंने यह data use करके equation fit किया, इसके बाद मैंने मुझे X की values दी थी, ठीक है, बट 13 पे मैंने estimate किया, तो यह तुम्हेरा fitting of regression equation and estimation होगे, ठीक है, तो हम लोग ने first part किया, तमाझ में आ रहा है, अभी हम लोग second part करते, second part करते है, estimate X when Y is equal to 10, ठीक है, ध्यान देना है, तो यह सब चीज़ तो सब पहले काई था, मैंने क्या किया, इतना था, उसको मैंने rough करके नया लिका, same, तो तुम्हारा जो equation आएगा, X is equal to A1 plus B1 Y, ठीक है, तो normal equation क्या आएगे, normal equation क्या आएगा तुम्हारा, summation X is equal to Na1 plus B1 summation Y, summation XY is equal to A1 summation Y plus B1 summation Y, पर यह दो normal equation है, बिले इसको और मेसल में detail में explain किया है मैंने ठीक है, इसके पिछले वाले वीडियो में, summation X किझेके पर summation X का value, summation X कितना है, 77 na1, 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 n किتना है, 7 a1, plus B1 summation Y, B1 summation Y कितना है, 42 तो 77 is equal to 7a1 plus 42b1 इसके बाद summation xy 442 is equal to a1 summation y a1 summation y is 42 42a1 plus b1 summation y square summation y square is 280 280 अब दो बच्चों यह जो equation 3 and 4 है त्योंकि अलड़ी पहले वाले को एक दो दिया था मैंने और continuation इसके लिए इसको 3 and 4 दिया तुम लोग कुछ और देदो स्टार और हैच देदो तुम्हारे उपड़े अब जो equation 3 है ना यहां पर 7 है तो 76 42 इसलिए यह पूरे equation को 6 से multiply गिया और subtract किया और जो answer आएगा और fourth वाले equation से ठीक है तो तुम्हारा equation 4 442 is equal to 42 a1 plus 280 b1 मेंसे तुमने इसको 77 इंटू 6 करोगे 462 आएगा 7 इंटू 6 करोगे 42 आएगा 42 इंटू 6 करोगे 252 आएगा जोनों को subtract करो 280 देखो plus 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 तो minus minus 280 मैंसे 252 answer आए 28 42 मैंसे 42 answer आए 0 cancel हो गया strike out cancel चल भाई 442 मैंसे 462 minus 20 तो minus 20 is equal to 28 b1 minus 20 is equal to 28 b1 ना तो minus 20 is equal to 28 b1 तो तुम्हारा b1 का value क्या आजाएगा minus 20 upon 28 तो b1 is minus 0.7 0.71 तो तुम्हारा b1 मिल गया minus 0.71 ठीक तो a1 चाहिए तो मैंने equation number 3 में substitute किया 77 is equal to 7a1 plus 42 into minus 0.71 तो अभी यहाँ पर देहां देना 77 is equal to 7a1 plus 42 into minus 0.71 solve करोगे तो a1 के value कितनी मिल गयागी 15.26 तो a1 मिल गया 15.26 तो तुम्हारा जो regression equation था x is equal to a1 plus b1 y x is equal to a1 plus plus minus अंसर क्या आ जाएगा minus 0.71 y तो 15.26 minus तुम्हें क्या बोलाए यह तुम्हारा regression equation आ गया अब तुम्हें बोलाए y की value जो 10 रहीगी तो estimate करो x तो y के जाएगे पर 10 put किया और solve किया इस equation को x के value मिल गया 8.16 तो ये वीडियो में हमने दोनों टाइप के question देखे कि अगर y on x वाला equation कैसे बनाने का regression equation कैसे fit करने का x on y का regression equation कैसे fit करने का और इसको कैसे estimate करने का ठीक है अब तुम लोग इसके ऐसे मतलब ऐसा question दे रहे हो तुम लोग कोई भी sum solve कर सकते हो तुम्हारे उपर ठीक है तुम लोग कोई भी sum solve कर सकते हो ठीक है तो अभी यहाँ पर ध्यान देना जो इसका next video रहेगा उसमें मैं तुम लोग को shortcut method बताना है मैं लोग कि shortcut कैसे बिना इतना equation solve के directly जो हम लोग ने फॉर्मला डिजाइट किया था मेरे सेकेंड वीडियो में यह playlist के लेस्पार मेथड से वह formula यूज करके हम लोग कैसे निका लिए ठीक है तो अगर कुछ भी doubt है तो comment section में पूछ लो और व ऐसा मत करो किसी बेकी वीडियो को बागी फिर तुम लोग को नहीं समझेगे समझ में आ रहा है thank you for watching this video